यदि आप किसी भी स्त्री के दिल में अपने लिए मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं, किसी भी स्त्री को अपने प्यार में दीवानी बनाना चाहते हैं तो सिर्फ तीन लवंग लीजिएगा और इस तीनों लवंग को लेकर के अपने पैर के नीचे रख लीजिएगा शाम के समय, ठीक है ना। पाँच मिनट रखने के बाद में आप इस मंत्र को बोल दीजिएगा मन ही मन, और मंत्र बोलने के बाद में इस तीनों लवंग को उठा लीजिए और मेरे बताए हुए जगह पर ले जाकर उसी समय फेंक दीजिए। आधे घंटे के भीतर भीतर में जिस भी स्त्री का नाम लेकर यह मंत्र बोलिएगा वो आपके प्यार में दीवानी हो जाएगी, आपके वश में हो जाएगी। जब तक आपको देखेगी नहीं तब तक उसको चैन नहीं मिलेगा। यानी कि वो स्त्री पूरी तरह से आपके प्यार में बेचैन हो जाएगी और आपके आगे पीछे घूमना शुरू कर देगी। यदि आप चाहते हैं कि आपका प्यार आपके लिए टड़पे, आपके पास खुद चल कर आए, आपको बोले कि मैं आपसे प्यार करता हूँ या करती हूँ, तो सिर्फ एक बार सिर्फ तीन लवंग लेकर के अपने पैर के नीचे रख कर इस मंत्र को बोल दीजिएगा। आज का जो मंत्र है सिद्ध किया गया, आजमाया गया, शक्तिशाली पावरफुल मंत्र है। इस मंत्र के अलावा कोई भी सामग्री लेने की ज़रूरत नहीं है, किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। बिना किसी अन्य सामग्री के, बिना माला के आप ये वशीकरण टोटका घर बैठे कर सकते हैं। पल भर में किसी को भी अपना बना सकते हैं। मेरे प्यार भक्तों, यदि आप किसी के प्यार में तड़पते हैं, रोते हैं, बेचैन हैं, प्यार के बिना आप नहीं रह पाते हैं, आप चाहते हैं कि आपका प्यार आपके पास खुद आए और रात दिन आपके पास फ़ोन करे, मनचाहा प्यार मिल जाए, मनचाहे प्यार से शादी हो जाए, तो आप ये वशीकरण टोटका जरूर कीजिएगा। चलिए बताते हैं कैसे करना है, कब करना है, कौन सा मंत्र बोलना है, ताकि आपका प्यार आपके मुट्ठी में हो जाए, आपके वश में हो जाए। उसके पहले मैं बता दूं, यदि आप वशीकरण करके थक चुके हैं, बार-बार वशीकरण करते हैं, फिर भी आपका प्यार आपको नहीं मिल पाता है, तो सिर्फ एक बार आप ये वशीकरण टोटका जैसे ही कीजिएगा, पल भर में प्यार आपके मुट्ठी में होगा और रात दिन आपके आगे पीछे घूमेगा। मेरे प्यार पर वक्त हो कैसे करना है चलिए बताते हैं। उसके पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल घंटे को जरूर दबाइएगा ताकि हम जितने भी रहेंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा। मेरे प्यार भक्तों, करना क्या होगा ध्यान से देखिएगा। आप सबसे पहले तीन लवंग लेकर के शाम के समय कहीं भी चौराहे पे खड़े हो जाइएगा या अपने घर के बीच आंगन में खड़े हो जाइएगा। जैसे ही खड़े हो जाइएगा, आप तीनों लवंग को लेकर के अपने पैर के नीचे रख लीजिएगा, दाहिने पैर के नीचे। लेकिन ध्यान देना है उस समय कोई देखे नहीं और कोई भी आपसे बात ना करे। जैसे ही अपने दाहिने पैर के नीचे तीनों लवंग को रख लीजिएगा, आप अपने मन में इस मंत्र को बोल दीजिए और इस तीनों लवंग को लेकर के उसी समय मेरे बताए हुए जगह पर फेंक दीजिएगा। चमत्कार खुद देखिएगा। कौन सा मंत्र है सुनिएगा। जैसे ही पैर के नीचे इसको रखिएगा, मंत्र बोलना शुरू कीजिएगा।
ओम ह्रीम ह्रीम चामुंडे अमुकी मेवस्मनाय झटिति झटिति फट स्वाहा। इस मंत्र में आपको अमुकी के जगह पे उस स्त्री का नाम लेना है जिस स्त्री को अपने प्यार में तड़पाना चाहते हैं, अपने प्यार में दीवानी बनाना चाहते हैं। जैसे ही आप इतना कर दीजिएगा, बोल दीजिएगा, आप अपने पैर के ऊपर, जिस पैर से आप इस लवंग को रखे हुए हैं, नीचे दबाए हुए हैं, आप क्या कीजिएगा, उसी पैर पे फूंक लगा दीजिएगा, ठीक है ना। इस प्रकार से इस मंत्र को सिर्फ 121 बार बोलना है। मंत्र पूरा होगा, आपका काम भी पूरा हो जाएगा। आपको अब करना क्या है, तीनों लवंग को उसी समय उठा लेना है। उठाने के बाद में वो स्त्री जहाँ भी आपको दिख जाए या उस स्त्री, उस स्त्री को जिसको वश में करना चाहते हैं, जिसके दिल में मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं, उसके घर के छत या छप्पर पे फेंके, या वो स्त्री जहाँ भी आपको दिखे उसके आने वाले रास्ता में फेंके। जैसे लांग कर चली जाएगी, उसी समय से आधे घंटे के भीतर भीतर में आपके प्यार में दीवानी हो जाएगी। यह बहुत ही प्रचंड है, लेकिन वशीकरण करने से पहले आपको स्नान कर लेना है। कोई भी कपड़ा पहने, साफ सुथरा पहने, अपने शरीर पे इत्र लगा ले और सच्चे मन से विश्वास के साथ में वशीकरण करे, फिर प्यार आपके काबू में होगा और आपके वश में होगा। यदि आप अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बोल घंटे को जरूर दबाइएगा ताकि हम जितने उड़ाएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा।